हेलो फ्रेंड्स, मैं पंडित Brij Bhushan Sharma आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Brij Bhushan future point पे। मैं आपके स्पोर्ट्स का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। आप मेरे चैनल पे आते हैं, मेरी वीडियो देखते हैं, मेरा उत्साह बढ़ाते हैं, मेरा मन प्रफुल्लित हो जाता है, गदगद हो जाता है। मैं आपको कोट कोट नमन करता हूं। दोस्तों, पिछले कुछ समय से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था, आज मैंने फिर दोबारा चालू करी है। आज मैं आपको जो वीडियो बना जाने जा रहा हूँ, मैं बताने जा रहा हूँ पाँच और तीन। पाँच नंबर गुरु का है और तीन नंबर, ये मैं सारी बातें आपको इसलिए बताना चाह रहा हूँ जिससे कि आप इन सब बातों को तसल्ली से जान सकें। बुध का और गुरु का आपस में क्या संबंध है। अंक युक्तियां इक्यासी युक्तियां हैं, उनके अंदर फाइव नंबर का जब तीन नंबर से संपर्क होता है तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में क्या परिवर्तन आता है, क्या बदलाव आता है। मैं आज दोनों का विश्लेषण कर रहा हूं, पाँच का और तीन का पूर्ण रूप से विश्लेषण करके आपको समझाना चाहता हूं। दोस्तों, यदि अगर आप अपना या अपने बच्चों का नाम या मोबाइल नंबर ठीक करवाना चाहते हैं या कंसल्टेंसी करना चाहते हैं तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, आप मुझसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरे यहाँ पे नोट्स भी मिलते हैं, मेरे यहाँ vedic के नोट्स हैं, मेरे यहाँ लोशो के नोट्स हैं और हमारी क्लासें यथावत समय पे चालू होती रहती हैं। तो मैं आप लोगों से निवेदन करना चाहता हूँ कि अगर आपको अच्छा लगे तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, अब मैं आप बताता हूँ, बुध पाँच नंबर, ये किसी के साथ जल्दी से मिक्सअप नहीं होता। जातक बुद्धिमान, गठित, लेखाकार, अनुकूलनीय, गतिशील होगा। ऐसे जातकों को किसी बात की जल्दी नहीं होती। जातक कलाओं को कलाओं को सीखने के लिए जिज्ञासा, साहसी, प्यार करने वाला, आय के एक से अधिक स्रोत होते हैं। जातक यात्राओं का शौकीन होता है और विदेश यात्रा भी करता है। जातक को ज्योतिष का भी ज्ञान होता है। जातक को गुप्त विद्याओं का ज्ञान होता है। तंत्र मंत्र विद्या की जानकारी होगी। आपका बैलेंसिंग पारिवारिक जीवन अच्छा होगा। जातक में उतावलापन नहीं होता और लेजी भी नहीं होता। ऐसे जातक के चेहरे से कोई इनकी परेशानी और सुख दुख को नहीं पढ़ सकता। ये हमेशा सम की स्थिति में रहते हैं। इनकी टॉप क्लास कैलकुलेशन होती है और बिजनेसमैन होते हैं। हमेशा इंटेलिजेंट इंटेलिजेंट डिसीजन होते हैं। परफेक्ट आदमी अपनों से ही, अपने में ही चलता है, इसलिए टेंशन में ही रहते हैं। ऐसा जातक थोड़ा सा आलसी और बेफिक्र होता है। ऐसा जातक रहस्य में ज्योतिष का ज्ञान, गुप्त विद्याओं का ज्ञान, तंत्र मंत्र विद्याओं का ये सब ज्ञान होता है। तो दोस्तों, तीन नंबर जो वाले जो होते हैं वो कैसे होते हैं? ये अंक ज्ञान, तीन नंबर अंक ज्ञान का भंडार और बेस्ट सपोर्टिंग नंबर है।
जातक को परिवार और समाज का पूर्ण सहयोग मिलता है। व्यापार भी अच्छा होता है। इस नंबर को भगवान का आशीर्वाद होता है। जातक को एक के बाद एक अपॉर्चुनिटी मिलती है। ये अपने सिद्धांतों पर कार्य करते हैं। जातक महत्वाकांक्षी होता है। जातक मिलनसार होता है। ज्ञान प्राप्त करने की जिज्ञासा होती है। उच्च पद पर आसीन होता है। ऐसा जातक ईमानदार, प्रतिभाशाली होता है, आकर्षक होता है। ऐसे लोग बहुत अच्छे शिक्षक, उपदेशक भी होते हैं। ऐसे व्यक्ति बहुत बहुत अच्छे काउंसलर, मन के दर्शन बहुत अच्छे बहुत अच्छे मतलब मरहम लगाने वाले होते हैं। हमेशा डिसिप्लिन में रहेंगे। जस्टिस लवर लोअर उपदेशक भी होते हैं। अच्छे मगर बैड फिनिशर रहेंगे। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ पाँच और तीन। पाँच और तीन का आपस में मेल अच्छा है, इनकी सत्तर सत्तर परसेंट डस्टनी रहती है। पाँच नंबर राजकुमार, पाँच नंबर राजकुमार और तीन नंबर गुरु महामंत्री। राजकुमार का गुरु का साथ मिल, गुरु से ज्ञान प्राप्त करके सफलता की ओर बढ़ता है। एजुकेशन में अच्छी सफलता देखने को मिलती है। ठीक है, पैसा, प्रॉपर्टी, नेम, फेम धीरे धीरे प्राप्त होते हैं। लेकिन ऐसा जातक बुद्धिमानी से कार्य करने वाला होता है, अनुशासन बनाए रखता है, सोच समझकर बोलता है। धर्म और मानवता उसका चरित्र है। नाम आंकलन ठीक होने पर नौकर और अपने कार्य में खूब उन्नति करता है। नाम अंक गलत होने पर इन्हें असफलता मिलती है और गलत कार्य में पैसा मिलता है। इसे ऐसे व्यक्ति को अपना नाम एक नंबर पर ला, लाना चाहिए, जिससे कि इन्हें परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता और अच्छे फल की प्राप्ति होती है। अब मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूँ, पाँच और तीन दोनों पूर्ण रूप से ऊर्जा से ओतप्रोत हैं, किंतु व्यय व्यय होता है। दो ही दोनों ही सृजनशील एवं साधन संपन्न होते हैं। यदि ये अपनी हड़बड़ी के आद के हड़बड़ी के आदत पर नियंत्रण कर सकें तो दोनों साथ जीवन बिता सकते हैं। पुरुष योग्य, आकर्षक, आशावादी, भाग्यशाली और तथा जीवन में सुखों को पूर्ण आनंद लेना इसे पसंद है। महिला तीन पुरुषों के समर्थ उपयुक्त है, क्योंकि पांच समय साहसिक कारनामे एवं विभिन्नता पसंद करता है, किंतु पांच महिला आनंद, ख्याल एवं जोखिम लेने की आदत के कारण नहीं वहीं रहती है, जिससे उसे खुशी मिलती है। पुरुष उस पर अंकुश नहीं लगा सकता। पांच महिला, पांच नंबर की महिला सन की उत्तेजना से परिपूर्ण एवं शीघ्रता से निर्णय लेने वाली होती है। अधिकतर समय में तीन पुरुष उसकी अपेक्षा पर खरा नहीं उतरता, उसकी सारी जरूरतों को पूरा नहीं कर पाता। यदि ये चाहते हैं कि उसका संबंध बना रहे तो इन्हें अपनी गति पर नियंत्रण के साथ ब्रेक लगाना ही होगा।
यदि पुरुष अंक पाँच और महिला तीन की है, इस संबंध में अधिक योग है। पांच पुरुष साहसी एवं व्यग्र होता है और समय समय पर उसे प्रोत्साहित भी करता रहता है। तीन महिला आकर्षक एवं प्रमोद स्वभाव की होती है। पांच पुरुष को लगातार प्रोत्साहित करती है। स्वर्था उपयुक्त है। साथ ही पांच परिवर्तनशील है तथा तीन काफ़ी भाग्यशाली है। अतः यह युगल किसी भी स्थिति में भरपूर फायदा उठाने में सक्षम है। तीन महिला का कलात्मक एवं सृजनशील गतिविधियां पांच पुरुष के रचनात्मक आलोचना से अच्छा प्रोत्साहन पाती हैं तथा प्रगति करती हैं। दोनों अच्छी तरह से एक दूसरे के पूरक हैं। अच्छे सम, संपत्ति अर्जित कर सकते हैं, साथ साथ एवं खुशी खुशी लंबी दूरी तय करते हैं। निजी जिंदगी में काफ़ी उत्तेजना है। अंक पाँच कामुकता, साहस एवं उत्तेजना का अंक है। तीन उत्तेजना इंद्रियां सुख एवं आनंद का अंक है। दोनों प्रेम विभोर होकर एक दूसरे में डूब जाते हैं, किंतु जब कभी भी थकान में चिन्हित होते हैं तो तीन के चेहरे पर उसका परिणाम परिणाम यह होता है कि पांच अपना सुख कहीं और खोजने लगता है। पांच वाला नंबर व्यक्ति कहीं और अपने रिलेशन बनाने का इच्छुक रहता है। ये मैं आपको छोटी-छोटी बातें बताता जा रहा हूँ, आप इसे ध्यान से पढ़ते जाएं, सुनते जाएं और आनंद लेते जाएं। दोस्तों दोस्तों फिर मैं आपको कुछ और भी बताता हूँ, आपको अच्छा भी लगेगा। दोस्तों ये पाँच और जो तीन का जो लेख होता है आपस में अच्छा तो है ही है, इसमें कोई दो राय नहीं। सफलता चलकर नहीं आती, उस तक पहुंचना ही पड़ता है। पढ़ने का लाभ तभी है जब आप उसे व्यवहार में भी लाएं। अपने आचरण से ही दूसरों को प्रभावशाली शिक्षा दी जाती है। जितना कठिन संघर्ष होगा, जीत उतनी ही शानदार होगी। श्रद्धा ज्ञान देती है, नम्रता ज्ञान देती है, योग्यता स्थान देती है और तीनों मिल जाएं तो व्यक्ति को हर जगह सम्मान देती है। दोस्तों इन सब बातों को आप थोड़ा थोड़ा सा प्रेशर लगा के, ध्यान लगा के अध्ययन करेंगे तो आप कामयाबी की सीढ़ी पर पहुंचेंगे। दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूं brij future point पे। आपको यदि हमारी अमित एवं दोस्तों को भी हेल्प हो, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। आप आगे आने वाली वीडियो कौन सी देखना चाहते हैं, अपने सुझाव अवश्य दें। जो आपने जीवन के बारे में जानना चाहा है, दशा के बारे में, अपने करियर के बारे में, पर्सनल कंसल्टेंसी करवाना चाहते हैं तो मेरे नंबर पर कांटेक्ट करें। पर्सनल कंसल्टेंसी पेड होती है, इनके लिए आपको थोड़ा सा फीस देनी होगी। जिससे ज्योतिष सीखना है, Numerology सीखनी है, सीख सकता है। इन सब की फुल डिटेल के लिए नंबर पर कॉल करें, ठीक है, मैसेज करके पता करें। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि संसार में आज इस तरह की उलझनें आ रही हैं कि व्यक्ति एक दूसरे पे टीका टिप्पणी करता है कि वो ऐसा है, वो ऐसा है। लेकिन फिर मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आप मन से किसी ज्ञान को हासिल करेंगे तो आप जीवन में सफल होंगे।
पाँच नंबर बुध का प्रभावी होने से व्यक्ति बुद्धिमान, लेखक, बहुमुखी, अनुकूल्य, गतिशील, भाषा और कलाओं को सीखने के लिए जिज्ञासु, साहसी, यात्राओं का शौकीन, विश्लेषणात्मक, जोखिम लेने की क्षमता होगी। अंक पाँच संतुलित नंबर होगा। ये सब तरह से संतुलित बनाए रखने पर इन्हें किसी बात की जल्दी नहीं रहती। बत्तीस साल की उम्र तक चरम उम्र तक चरम सफलता प्राप्त होती है। अंक तीन गुरु का नंबर है। यह ज्ञान का भंडार है। ये व्यक्ति विकास के लिए आशावादी, अच्छी कल्पना, सत्य खोज, रचनात्मक ईमानदारी, धार्मिक झुकाव, मिलनुसार उच्च पदों पर आसीन होता है। समाज का सहयोग भी मिलता है। एक के बाद एक अवसर मिलते हैं। व्यापार भी अच्छा होता है। इस नंबर पर भगवान का आशीर्वाद होता है। राजकुमार को गुरु गुरु का साथ मिला और गुरु से ज्ञान प्राप्त करके सफलता की ओर बढ़ता है। एजुकेशन में अच्छी सफलता देखने को मिलती है। पैसा, प्रॉपर्टी, नेम, फेम धीरे धीरे प्राप्त होता है, लेकिन ऐसा जातक बुद्धि, मान, सुझाव अंक तीन के सहयोग के कारण ज्ञान से भरपूर होता है। साफ और ईमानदारी के कार्य करने वाला होता है। अनुशासन बनाए रखता है, सोच समझ कर बोलता है। धर्म और मानवता इसका चित्र होती है। नाम अंक ठीक होने पर नौकरी और अपने कार्य में खूब उन्नति करता है। नाम अंक का गलत होने पर इन्हें सफलता मिलती है। गलत कार्य में पैसा लगाते हैं। कार्य, शिक्षा, शिक्षा, फैब्रिकेशन, ट्रांसपोर्ट आदि कार्य इनके लिए उपयुक्त होते हैं। सूर्य का साथ दें, उपासना, सूर्य यंत्र धारण करें। मैं ये बताऊंगा। तो दोस्तों, यदि आप लोग यदि आप लोग कुंडली देखना चाहते हैं, दिखवाना चाहते हैं, और फिर मैं आपको कहूँगा, अगर आपके अंदर अनुशासन नहीं है और दिखावा ही दिखावा है और झूठी शान के साथ आप संबंध रखते हैं, तो आप जीवन में सफल होने में आपको परेशानियों का सामना करना पड़, पड़ सकता है। तो मैं आपसे ये बात कहना चाहता हूँ कि आप इस तथ्य को, आधार को सत्य मान के चलें, क्योंकि सच्चाई आपका साथ देती है। कड़वाहट कुछ देर की होती है लेकिन मीठी होती है, और मीठा कुछ देर के लिए होता है लेकिन कड़वा होता है। अब मैंने अभिषेक बच्चन जी की कुंडली है, पाँच दिन कॉम्बिनेशन, इनके डेट ऑफ बर्थ है पाँच दो उन्नीस सौ छिहत्तर। इनका मूल्यांक फाइव आया और भाग्यांक थ्री आया और सेल्फ डेस्टिनी सत्तर परसेंट। मैं इनमें क्या देखता हूँ अभिषेक बच्चन जी के अंदर नाइन डबल फाइव वन इनके ग्रिड में आता है। इनकी साउथ ईस्ट में प्रॉब्लम है और इन्हें नॉर्थ ईस्ट में प्रॉब्लम है और दो ही प्रॉब्लम है, लेकिन इनके पास नाइन टू भी है और फाइव सेवन भी है और वन सिक्स भी है। टू सेवन सिक्स ये इंडिकेशन करता है ऐसा बच्चा, ऐसा जातक हर काम को करने में एडवांस प्रवृत्ति होती है उसकी, बहुत जल्दी से काम करता है। नाइन डबल फाइव वन ये संकेत करता है ऐसा व्यक्ति जीवन में जिस काम को सोच लेता है, ठान लेता है, उसके करके हटता है, बीच में नहीं छोड़ता। Three double five seven confusion बना रहता है, हमेशा कंफ्यूजन बना रहता है। और ऐसे लोग भावनात्मक होते हैं, सद्बुद्धि वाले होते हैं। और क्योंकि फोर नंबर ना होना आलस की प्रवृत्ति होती है और एट नंबर ना होना एक तरह से अहंकार की प्रवृत्ति होती है। अभिषेक बच्चन जी का जो नेम आता है वो चार नंबर पे आता है और चार नंबर rahu का होता है। चार नंबर पे कोई भी नंबर हो वो अच्छा नहीं होता। इस कारण से अभिषेक बच्चन जी का जितना व्यक्तित्व होना चाहिए, जिस तरह से अमिताभ बच्चन आज वर्ल्ड के फेमस व्यक्ति हैं, उस आधार पर अभिषेक बच्चन जी का नाम ऊंचा नहीं है, क्योंकि उनका नेम नंबर फोर पे आता है। उनका मैंने कहा थ्री फाइव सेवन इमोशनल प्लान है। ऐसे जातक को सहयोग व्यवहार रहेगा, ज़्यादा भावुक होगा, दिल से निर्णय लेने वाला होगा, ओवर ट्रस्ट होगा, ज़्यादा करेगा, यही उनकी सबसे बड़ी मुसीबत होगी। थ्री नाइन सेवन वन सूक्ष्मता और मक्कारी का तीर। ऐसे देखिए सूक्ष्मता थ्री नाइन सेवन वन सूक्ष्मता मक्कारी का तीर। ऐसे ऐसे जातक ये परिपूर्ण प्रवृत्ति को होते हैं, अपने आवश्यकताओं को अनुसार बेईमानी भी हो सकती है, अपने आप को बचाने के लिए सत्य की छिप सकते हैं। टू सेवन सिक्स एक्शन प्लान है, नाइन फाइव वन will power है, डबल फाइव इनका आत्मविश्वास अति आत्मविश्वास में बदल जाता है, इनका दृढ़ संकल्प इनकी आत्मविश्वास में होता है। अभिषेक बच्चन जी का जीवन बहुत अच्छा है। और फाइव टू फाइव थ्री ऐसे लोग लोग के दिलों में अपने आप बस जाते हैं, इन्हें प्रयास नहीं करना पड़ता क्योंकि इनके पास थ्री फाइव है। और नाइन थ्री इस बात को संकेत करता है कि ये दबंग प्रवृत्ति के भी होते हैं। अब और एक थ्री ये कहता है कि वाक्पटुता में निपुण होते हैं। नाइन सेवन ये साबित करता है कि धार्मिक होते हैं। और सेवन वन ये साबित करता है कि ये रिसर्चिंग नेचर के भी होते हैं। तो जीवन में बड़ी सफलता और ऊंचाई के तरफ पर पहुंचते हैं। दोस्तों वीडियो मैं आपको विद एक बात बताता हूं, Lo Shu Grid संपूर्ण नहीं है, बहुत से तथ्य vedic में आते हैं जो कमियां दिखाते हैं। तो हम लोग को vedic का पूर्ण ज्ञान होना चाहिए, तो Lo Shu Grid बड़ी अच्छी रहती है। दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और वीडियो को लाइक करें और अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें, इससे मेरा मनोबल बढ़ेगा और मैं आपके लिए ऐसे ही ज्ञान से भरी वीडियो लाता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, आज की वीडियो को पूरा करते हुए आपसे विदा लेना चाहता हूं। कल फिर मिलता हूं एक नई सोच और नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आपको अभिनंदन स्वीकार करता हूं। आप हर वीडियो को देखें, उनमें क-, हाँ, फिर मैं उन लोगों से निवेदन करना चाहता हूं जो खाली कमी देखते हैं। उन जिस तरह से ईश्वर ने हर व्यक्ति को जन्म दिया है, एक स्वीपर को झाड़ू लेकर लगाने का काम, एक डॉक्टर को डॉक्टर का काम, एक वकील को वकील का काम और एक ज्योतिष को ज्योतिष का काम। हर व्यक्ति को ईश्वर ने एक कर्म देकर भेजा है और बुराई करने वालों को का काम बुराई करना होता है, उन लोगों को बुराई का कर्म देकर भेजा है। तो उन बुराइयों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता और ना बुराइयों से कुछ कोई घटता और ना बुराइयों से कोई बढ़ता। नकारात्मक सोच को जब तक आप हम नहीं बदलेंगे तब तक सकारात्मक सोच हमारे अंदर उत्पन्न नहीं होगी। इन्हीं आशा और विश्वास के साथ मैं अपनी बातों को विराम लगाता हूँ। नमस्कार करता हूँ। जय हिंद।